देखिए रिलेशन फंक्शन बताया जा रहा था। रिलेशन में आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, लेकिन इलेवेंथ में रिलेशन में आपको टाइप्स ऑफ रिलेशन नहीं पढ़ाए गए थे। यहाँ टाइप्स बताए गए, वहाँ नहीं थे ना टाइप्स। इलेवेंथ में भी फंक्शन था, है फंक्स था, आधी स्पेलिंग थी आधी नहीं थी। मतलब इलेवेंथ में फंक्शन तो दिया हुआ था, लेकिन फंक्शन में भी दिक्कत थी कि इनवर्स फंक्शन नहीं था, ठीक है, टाइप्स ऑफ फंक्शन नहीं थे, थे वहाँ पर। फंक्शन का हल्का सा रूप डोमेन रेंज से बताया गया था, ठीक है। हमने फंक्शन को बता दिया है, अब हम क्वेश्चन बताने जा रहे हैं। फंक्शन में कौन कौन से बताए गए थे? एक तो रिफ्लेक्सिव था, था ऐसा गलत है, ठीक है, ठीक है <laughs> भाई फंक्शन में रिफ्लेक्सिव था ऐसा गलत है, उल्टा कर दीजिए, क्या दिक्कत है। पूरी बात तो सुनते नहीं, वैसे वो नहीं था, अश्वत्थामा मारा गया, पूरी बात सुने नहीं किंतु वहाँ थी, आधी बात सुन करके किए। देखिए तो फंक्शन में एक तो रिफ्लेक्सिव था, वो आपने इसे पढ़ा ना पिछली एपिसोड में, आपने देखा ये पिछली एपिसोड है। एक रिफ्लेक्सिव था जिसमें क्या कहा गया कि कोई भी एलिमेंट उस सेट का अपने आप से रिलेट होना चाहिए, ठीक है, या ऐसा रिलेशन उसमें दिया हो कि जो एक्स आर एक्स डिफाइंड हो रहा हो, तो वो कैसा रिलेशन होगा? रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा। दूसरा सिमेट्रिक था जिसमें एक्स का रिलेशन जो वाई से हो वैसा ही रिलेशन वाई का एक्स से होना चाहिए, वैसा ही रिलेशन होना चाहिए, ठीक है। और तीसरा ट्रांजिटिव था, ट्रांजिटिव था कि अगर x का कोई रिलेशन y से है, उसी टाइप का रिलेशन y का z से है, तो x का भी रिलेशन z से होना चाहिए। तो अगर इस प्रकार के तीन रिलेशन हैं तो वो रिलेशन कैसा कहलाता था? इक्विवेलेंस रिलेशन। इसको हम कहते थे इक्विवेलेंस रिलेशन, इक्विवेलेंस रिलेशन। पढ़ा है ना, पढ़ा मतलब बताया था हमने, ठीक है। <clears throat> अब जरा NCERT कुछ क्वेश्चंस हैं और एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो खूंखार टाइप के हैं, वो NCERT में शायद हो सकता है मिसलेनियस में लिखे हो, नहीं तो हम बीच में बता देंगे, ठीक है। जैसे मान लिया इन्होंने एक, एक रिलेशन दिया है पहला क्वेश्चन में, और उन्होंने कहा है रिलेशन चेक करके बताओ कि रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है, सिमेट्रिक है कि नहीं है, क्या है क्या नहीं है। तो जैसे मान लिया एक सेट ए दिया गया है इन्होंने, अच्छा यहाँ रिलेशन जो होंगे ना वो सेट ए के एलिमेंट का सेट ए के एलिमेंट के ऊपर रिलेशन होंगे। तो ये आपका वन टू थ्री अप टू इसमें फोर्टीन एलिमेंट है। तो अगर हमको रिलेशन निकालना तो पहले क्या निकालना पड़ेगा? ए क्रॉस ए निकालना पड़ेगा। कितने आएंगे एलिमेंट? फोर्टीन इंटू फोर्टीन वन नाइन्टी सिक्स। तो वही लिखते रहेंगे हम, तो लिख नहीं रहे, दिमाग में हम दिखा रहे हैं कि वन का ऑर्डर पेयर वन के साथ one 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 two one three one four one fourteen, फिर two one two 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 three, ये सब लिखेंगे, ठीक है। <clears throat> तो इसमें से जो रिलेशन वो कह रहे हैं कि रिलेशन ऐसा हो एक्स कामा वाई, यानी पहला एलिमेंट एक्स है, दूसरा एलिमेंट वाई है, such that three x minus y, three x minus y is equal to zero. इस कंडीशन को फॉलो करें। और एक्स वाई कहाँ बिलोंग करता है? ए को बिलोंग करता है। तो ये बताना कि रिलेशन किस टाइप का होगा। तो पहले तो इसको सॉल्व कर लिया जाए। यहाँ से y की वैल्यू क्या निकलेगी? तो x रखते जाओ, y निकालते जाओ। तो x का मान जब वन रखेंगे तो y का मान क्या निकलेगा? थ्री निकलेगा। X का मान टू रखेंगे, y का मान सिक्स निकलेगा। X का मान थ्री रखेंगे, y का मान नाइन निकलेगा। X का मान <clears throat> फोर रखेंगे, y का मान ट्वेल्व निकलेगा। X का मान फाइव रखेंगे, रखेंगे तो है ही हम, y का मान फिर हम कहेंगे चूंकि ये बिलोंग नहीं करता इसलिए नहीं रखेंगे। हमें कैसे मालूम नहीं होगा, हो तो <clears throat> तो ये वैल्यू तो होगी नहीं। तो यहाँ रिलेशन क्या निकल के आया? X कामा वाई, यानी one comma three, two comma six, three comma nine, four comma twelve. अब कह रहा भाई भाई चेक करके बताओ <clears throat> कि ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है या ट्रांजिटिव। तो चेक करने के दो तरीके, यही तो बताना है कि नहीं है। तो पहले आंसर खोल के किताब में बैठ जाओ, ऐसे है पागल तो नहीं, पहले है लिख दो, बाद में नो यस। लेकिन ना हिंदी में गड़बड़ है, <laughs> हिंदी में बढ़िया चीज़ है, है लिखने के बाद नहीं लिखने का उसमें नहीं है ऑप्शन। अंग्रेजी, इसीलिए अंग्रेजी घटिया सब्जेक्ट है। नहीं ऐसा नहीं घटिया है, सुनिए ध्यान से। सबसे पहले तो आपको दिखाना है कि ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। केवल नहीं से काम नहीं चलेगा, बताना पड़ेगा। देखो रिफ्लेक्सिव की एक कंडीशन कि अगर आपका सेट वन से फोर्टीन है तो ये सभी एलिमेंट यहाँ होने चाहिए, one one two two three three four four five five six six seven seven eight eight fourteen fourteen तक। क्योंकि कोई भी एक एग्जाम्पल ले लो कि वन वन जो है इसको बिलोंग नहीं करा, कोई एक कर, कर दो नहीं बिलोंग कर रहा है, कोई भी एक उठा के आप बता सकते हो। So R is not reflexive, R reflexive नहीं होगा, आर इज नॉट रिफ्लेक्सिव. ठीक है। दूसरा क्या है कि भाई सिमेट्रिक चेक कर लेते हैं, सिमेट्रिक है कि नहीं है। वन थ्री है तो क्या होना चाहिए? थ्री वन होना चाहिए। तो आप लिखेंगे भाई देखो ऐसा है, अगर मान लिया थ्री वन होता तो हम इसको चेक करते। मतलब अब देखिए सिमेट्रिक के लिए केवल जो रिलेशन दिए उन्हीं को चेक करना है कि उनमें से जो रिलेशन हो उसका अपोजिट वहां पर होना चाहिए। तो अगर वन थ्री बिलोंग करता है आर को, लेकिन थ्री वन बिलोंग नहीं करता है आर को, so R is not symmetric, not symmetric, R is not सिमेट्रिक। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, इसको चूंकि जगह कम है, हम तो बड़ा बड़ा लिखते हैं इसलिए दिक्कत होती है, नोट करिए इसको। अब ट्रांजिटिव के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ट्रांजिटिव क्या होता है, ट्रांजिटिव रिलेशन। देखिए हमने कहा था कि अगर ए कॉमा बी मतलब A B belongs to R है, ए का रिश्ते, रिश्ता किसके साथ है, बी के साथ, और बी का रिश्ता किसके साथ है, सी के साथ, तो ऐसा ही रिश्ता ए का भी होना चाहिए। लेकिन इसमें एक खासियत ये थी, अगर ये वाला रिलेशन दिया है और ये नहीं दिया है <clears throat> तो मान लिया जाता है कि ये होगा ही, वो चेक करने की जरूरत नहीं पड़ती, ये है ना। अब जरा देखिए यहाँ पर, लेकिन अगर ऐसा कहीं रिश्ता दिया हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पे देखते हैं, ये, ये वन का रिलेशन थ्री के साथ है, यानी थ्री से ख़त्म हुआ है, तो कोई थ्री से शुरू हुआ है, ये थ्री से शुरू हुआ है, तो यानी कि यहाँ हमको दिख रहा है अगर केवल one three belongs to R होता, देखो ये थ्री से शुरू ख-, ख़त्म हो रहा है और थ्री से शुरू ना होता, ये, ये सिक्स से ख़त्म हो रहा है, सिक्स से कोई शुरू ना होता, ये ट्वेल्व से ख़त्म हो रहा है, ट्वेल्व से कोई शुरू ना होता, तो ये रिलेशन कैसा होता, ट्रांजिटिव होता। ठीक है, ये मान लेते हैं अगर वन टू सिक्स है तो सिक्स का किसी से रिलेशन रहा होगा, तो वन का भी सिक्स से रहा होगा, और नहीं दिया यहाँ पर। ठीक है, <clears throat> तो कुल मिलाकर के अगर वन थ्री बिलोंग्स टू are है और यहाँ पर और क्या है, थ्री नाइन थ्री वन कहाँ दिख रहा है, बिलोंग्स टू आर है, तो अब क्या होना चाहिए था, वन का नाइन से भी रिलेशन होना चाहिए था, तब चेक करना पड़ेगा। लेकिन वन नाइन यहाँ पर है, वन नाइन बिलोंग आर नहीं करता है, so R is not transitive, R transitive नहीं होगा। देखो थोड़ा टेक्निकल टॉपिक है, ये ध्यान रखिए, relationandfunction को टफ नहीं माना जाता, टेक्निकल माना जाता है, ठीक ठाक है। आर इज नॉट ट्रांजिटिव। तो ये पहला क्वेश्चन नोट करिए इसको। रिलेशन कह रहा था एक्स और वाई के बीच में रिलेशन है, वाई बराबर एक्स प्लस फाइव है और एक्स लेस देन फोर है, लेस देन फोर है, और जहां पर ये एक्स वाई बिलोंग किसको करते हैं, नेचुरल नंबर को, यानी यहाँ पर एक्स वाई है क्या, बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर। तो पहले तो रिलेशन बनाना पड़ेगा, तो एक्स का मान पहले क्या रखोगे, वन, तो एक्स का वन रखोगे तो वाई कितना आएगा, सिक्स आएगा, एक्स का टू रखोगे तो सेवन आएगा, थ्री रखोगे तो एट आएगा। पहला, अब आप केवल रिफ्लेक्सिव है नहीं है नहीं लिखेंगे, आप आपको बताना पड़ेगा क्यों नहीं है। तो आप लिखेंगे पहले रिफ्लेक्सिव को चेक करने जा रहे हैं, तो रिफ्लेक्सिव में वन का किससे होना चाहिए था, वन से होना चाहिए था, तो आप लिखेंगे one one does not belongs to R, so it is not reflexive, काम खत्म। ठीक, अब वन सिक्स बिलोंग कर रहा है तो सिक्स वन होना चाहिए, तो आप लिखेंगे सिमेट्रिक, आप लिखेंगे वन सिक्स आर को बिलोंग करता है तो इम्प्लाइज सिक्स वन भी करता है, नहीं करता है। So it is not symmetric, transitive है। क्या हो गया? क्यों, क्या दिक्कत है ये? बट और इम्प्लाइज में क्या दिक्कत है? मैथमेटिकल वर्ड हम यूज करेंगे कि क्या दिक्कत है? एक मिनट, इम्प्लाइज का मतलब जानते हो क्या होता है? इधर से सही है ना, तो ये तो इम्प्लाइज कहता है, बट क्या होता है? मैथमेटिक्स में बट एंड लगाओगे। आप मैथमेटिकल सिंबल का यूज करिए, किताब में कहीं बट लिखा होगा। हाँ अरे ठीक है, लॉजिकली क्या होता है, मैथ लगाओ। ट्रांजिटिव, देखिए ट्रांजिटिव क्या कहता है कि वन सिक्स बिलोंग करता है, यानी कि इसका वन का किससे किससे रिश्ता है, क्या सिक्स का किसी रिश्ता है? तो मैं वो चेक ही नहीं करूंगा, मैं मान लेता हूँ सिक्स का रिश्ता किसी से होगा और वो जाने, ठीक है। टू का किससे रिश्ता है? सेवन का, सेवन का किसी से है? थ्री का एट से, एट का किसी से है? तो ये सिस्टम कहता है कि रिलेशन कैसा है? ट्रांजिटिव है। ट्रांजिटिव कहता है कि अगर ए का रिश्ता बी से है और बी का रिश्ता भी सी से है, तब आपको चेक करना पड़ेगा कि ए का सी से वैसा ही रिश्ता हो रहा है या नहीं हो रहा। लेकिन अगर ए का बी से रिश्ता है और बी का सी से रिश्ता दिया ही नहीं है तो इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यानी ये ट्रांजिटिव होगा नहीं होगा? It is transitive, it is transitive. इसमें रीजन क्या लिखोगे आप? लिखोगे one six belongs to R because six का किसी से नहीं, इसलिए I will not check it. <laughs> क्या लिखेंगे इसमें भाई? ऐसा रीजन ही दे रखा है जिसका रीजन लिखने का कोई मतलब नहीं, तो काहे उखाड़े डाल रहे हो इसको? मतलब तुमने कहा क्वेश्चन ये है कि one two three four five six से ए के <clears throat> एलिमेंट है और इनका आपस में रिलेशन है, मतलब ए के एलिमेंट आपस में रिलेट कर रहे हैं और रिलेशन है x comma y, y is divisible by x, y is divisible by x, मतलब वाई किससे डिवाइड हो रहा है? वाई एक्स से डिवाइड हो रहा है, ये ध्यान रखिएगा, डिविजिबल बाई एक्स यानी कि पहले क्या लिखा जाएगा वाई और पान में क्या लिखा जाएगा एक्स, और डिवाइड होके कोई नंबर आना चाहिए वन टू थ्री फोर कुछ। डिविजिबल का मतलब क्या होता है? तो जैसे हम एक्स, भाई आपको पहले तो ए क्रॉस ए निकालना पड़ेगा, कितने एलिमेंट आएंगे? छत्तीस। तो अगर हम लिखेंगे वन वन, <clears throat> अगर हम लिखते हैं वन वन पहले ही आएगा, तो यानी कि इस वन को ऊपर लिखेंगे, इस वन को, ये तो डिवाइड अपने आप हो जाएगा। तो वन वन टू टू पहले ही लिख देते हैं पूरा, two two three three four four five five six six तो होगा ही होगा, आपस में डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। फिर अगला आएगा वन टू, वन टू मतलब क्या लिखेंगे? टू अपान वन, डिवाइड हो जाएगा, तो वन टू भी यहाँ पर रिलेशन में आएगा, वन थ्री भी आएगा, वन फोर भी आएगा, वन फाइव भी आएगा, वन सिक्स भी आएगा। टू पे आइए, टू वन आएगा तो डिवाइड नहीं होगा। भाई टू वन का मतलब क्या होता है, डिवाइड किसको करना है, इसको टू वन लिखना है अपान टू लिखना है तो डिवाइड नहीं हो पाएगा। टू टू लिख चुके हो आप, टू थ्री होगा तो थ्री पॉइंट टू हो नहीं सकता है, टू फोर होगा फोर पॉइंट टू हो सकता है, तो एक रिलेशन टू फोर आ गया, टू सिक्स हो जाएगा। ठीक है, थ्री पे आ जाओ तो देखो थ्री का पहले तो हो नहीं सकता, थ्री वन थ्री टू तो काम ही खत्म, थ्री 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 फोर नहीं हो सकता है, थ्री सिक्स हो सकता है, फाइव किसी डिवाइड होगा नहीं, फोर पे आओ, फोर फोर भी नहीं होगा, ठीक है, और कुछ बचा है, तो ये रिलेशंस आ गए आपके। तो सबसे पहले तो आप क्या चेक करेंगे कि रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। तो आपको लिखना नहीं पड़ेगा, आप लिखेंगे it is reflexive, it is reflexive. क्यों रिफ्लेक्सिव है? क्योंकि one one two two three three four four five five six six सब बिलोंग कर रहे हैं। इसमें अगर not reflexive होता तो अगर कोई भी एक इसको बिलोंग नहीं करता तो उसको हम पॉइंट आउट कर देते कि इसको बिलोंग नहीं कर रहा है। ठीक है, अब आते हैं ट्रांस सिमेट्रिक। सिमेट्रिक में जितने एलिमेंट इसमें हैं उनको चेक करते हैं। ठीक है, अब यहीं से शुरू करें। देखो वन टू बिलोंग कर रहा है तो टू वन होना चाहिए, है नहीं है, तो आप लिखेंगे एक, बस एक मिल गया आपको, one two belongs to R implies two one does not belongs to R. ठीक है, अब आप इम्प्लाइज बाई नहीं लगाया क्योंकि इससे इससे मतलब ही नहीं है, जब बिलोंग ही नहीं करता तो उल्टा काम चलेंगे उसको कि वन टू कर रहा है लेकिन वन टू वन नहीं कर रहा है। ठीक है, so it is not symmetric, it is not symmetric, ये सिमेट्रिक नहीं है। ठीक है, अब जरा समझिएगा, इसको यहां तक नोट करिए। देखिए, अब देखिए मैं ट्रांजिटिव की बात करता हूं। ट्रांजिटिव वन टू बिलोंग कर रहा है, टू से कोई और शुरू हो रहा है, ये टू से शुरू हो रहा है, या यहीं से लो टू टू बिलोंग, ये ये टू कर रहा है तो वन टू करेगा नहीं करेगा भाई, वन टू बिलोंग कर रहा है, टू टू बिलोंग कर रहा है तो वन टू करेगा, कर रहा है, यानी इसके लिए चेक हो गया। और कोई टू से शुरू हुआ है, ये टू से शुरू हुआ है, वन टू बिलोंग कर रहा है, टू फोर कर रहा है तो वन फोर कर रहा है, काम खत्म। और कोई टू से शुरू हो रहा है, ये टू से शुरू हो रहा है, वन टू बिलोंग कर रहा है, टू सिक्स कर रहा है तो वन सिक्स कर रहा है, यानी ये तो आपका ट्रांजिटिव है। यहाँ पे आ जाओ, ये थ्री से खत्म, ये थ्री से शुरू, तो वन थ्री बिलोंग करेगा और थ्री सिक्स बिलोंग करेगा तो वन सिक्स भी होना चाहिए, है, और कोई थ्री से शुरू है। चलिए यहाँ पे आ जाओ, ये अच्छा ये भी तो है आपका, ये तो ये तो वही आ जाएगा। वन फोर, फोर से खत्म, फोर से शुरू कोई है, फोर से ये शुरू है तो one four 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 one four आ रहा है, कोई बात नहीं। One five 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 one five आ रहा है, one six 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 one six आ रहा है, टू फोर, अब ये फोर से खत्म, ये फोर फोर टू फोर आ रहा है, और कोई फोर शुरू है, सब हो रहे हैं ना।
सब फॉलो कर रहे हैं रूल। थ्री सिक्स सिक्स से खत्म, कोई सिक्स से शुरू है, ये सिक्स थ्री सिक्स आएगा तो it is transitive, it is transitive. अब ये दिखाने की जरूरत नहीं है, कहाँ तक दिखाएंगे उसको भाई। हाँ, अगर टाइम है आपके पास, यही क्वेश्चन केवल आता है तो कम से कम लिखो, हाँ, क्योंकि ये बिलोंग करता है इसलिए ये बिलोंग करता है। This shows that all the elements are satisfying this condition, hence proof. लिख डालो, क्या दिक्कत है। और यहाँ x belong करता है इंटीजर को, यानी इंटीजर। अब आप कहेंगे बनाओ कार्टेशियन प्रोडक्ट, इंटीजर में कितने एलिमेंट होते हैं, इनफाइनाइट तो बन चुका। अब पहले रिफ्लेक्सिव की बात कर लेते हैं। रिफ्लेक्सिव, अगर आप r is equal to x comma x कर दें और इस रूल को फॉलो करें x minus x, तो क्या आएगा, जीरो आएगा, जो किसको बिलोंग करता है, इंटीजर को बिलोंग करता है। यानी कि r इस कंडीशन को फॉलो कर रहा नहीं कर रहा है, so r is reflexive, r reflexive होगा। देखो मेन इसको लिखने का तरीका है, ध्यान समझिएगा, ठीक है। दूसरा ये कह रहे हैं सिमेट्रिक, अगर x comma y belongs to R है, यानी कि आप क्या कहेंगे कि x minus y is integer, तो क्या अगर मैं y minus x कर दूंगा तो क्या इंटीजर नहीं होगा? हाँ, उन्होंने ये नहीं कहा they are equal, integer होना चाहिए, उस कंडीशन को फुलफिल करना चाहिए। Is also integer, is also integer, ये भी इंटीजर होगा। तो इसका मतलब ये रिलेशन y का भी x के साथ वैसे है कि नहीं है, सो r is symmetric हो गया। अगर हम बात ट्रांजिटिव की करें, ट्रांजिटिव भी है, तो आप कहेंगे x comma y belongs to R implies x minus y belongs to integer, y comma z belongs to R implies y minus z belongs to, गड़बड़ हो गया, और z वहां भी आ गया। चलो इसको आप y कामा p लिख दो, क्या बता रहे हो, is also integer. तो अगर मैं यहाँ पर x कामा p करता हूँ तो भी तो इंटीजर होगा, तो इसका मतलब x कामा p भी बिलोंग करेगा किसको, r को, तो ये ट्रांजिटिव भी होगा, ठीक है। तो नोट करिए, सभी हैं, ये भी इंटीजर होगा, हैं? इंटीजर को आई लिखें जेड लिखें, नहीं, नहीं जेड का कोई सा रिश्ता है क्या, ऐसे ही लिख देते हैं। अगर हैं, हाँ, जर्मन नेम है जहलन। जहलन का मतलब होता है टू काउंट, वहाँ से जेड वर्ड लिया गया है, ठीक है, इसीलिए जेड का इस्तेमाल किया गया है। ये जो फिफ्थ पार्ट है ये ज़बरदस्ती का एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। फिफ्थ पार्ट का पहला पार्ट कह रहा है कि आर एक ऐसा रिलेशन है, आर इज इक्वल टू, मैं केवल पढ़ रहा हूँ इसको, हवा में पढ़ रहा हूँ। उन्होंने कहा एक्स कामा वाई है सच दैट, अब मैं लिख नहीं रहा हूँ, लिखा X and Y works at the same place, X और वाई सेम प्लेस पे काम करते हैं। तो अब रिफ्लेक्सिव देखो, हम वही काम करते हैं जहां हम काम करते हैं, हम उसी, हर व्यक्ति उसी जगह काम करता है जहां वो काम करता है, तो ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव होगा। अगर ए वही काम करता है जहां बी काम करता है तो बी भी वही काम करता है जहां, तो ये ट्रांजिटिव सिमेट्रिक है। ए बी एक जगह काम करते हैं, बी और सी एक जगह काम करते हैं, तो ए और सी भी। वाजपेयी जी की सीटें तो अलग अलग होंगी, एक एक गोदी में बैठे होंगे क्या? वो जगह का मतलब एक, एक कुर्सी नहीं, ठीक है। अगला क्या कह रहा है कि X and Y lives in the same locality, हम उसी लोकेलिटी में जहाँ हम रहते हैं, हम जहाँ रहते हैं वहीं तुम रहते हो, तुम जहाँ रहते हो वहीं हम रहते हैं, हम जहाँ रहते हैं तुम रहते हो, तुम जहाँ रहते हो वो रहते हैं, हम जहाँ रहते हो वो रहते हैं। यानी तीनों कैसे हो गए? ट्रांसिटिव हो गए। X is X is exactly seven centimetre taller than Y. अब ये कौन सा पार्ट है? सी पार्ट है। सी पार्ट कह रहा है एक रिलेशन ऐसा है X comma Y such that X is exactly seven centimetre taller than Y, यानी कि वाई प्लस सेवन करेंगे तब एक्स की लंबाई बनेगी। तो बताइए क्या ये सिमेट्रिक है? हर आदमी अपने आप से सेवन सेंटीमीटर ऊंचा होता है। बोले हाँ, जब हील पहन लेता है इससे तो अरे वाजपेयी जी तुम सेवन सेंटीमीटर टाल हो गए, ये थोड़ी चलेगा, नेचुरल की बात हो रही है। यानी ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, सिमेट्रिक है। अगर एक्स वाई से सेवन सेंटीमीटर ऊंचा तो वाई एक्स से सेवन सेंटीमीटर ऊंचा होगा, कौन सी बात हुई? एक्स वाई से सेवन सेंटीमीटर, वाई जेड से सेवन सेंटीमीटर, तो क्या एक्स सेवन होगा तो फोर्टीन हो जाएगा। तो ये ट्रांजिटिव नहीं है। X is wife of Y, ये कौन सा था? X is wife of Y, ये तो कोई रिलेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन ये लेकिन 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 इनकी थ्योरी अगर हम कहें तो कहें X is wife of Y, X Y में एक ऐसा रिलेशन है। अब पता नहीं जि, जिसने भी इस क्वेश्चन को बनाया हो, अब किसी ने क्वेश्चन लिखा होगा ना, सोचा होगा कि ऐसा क्वेश्चन दे दो तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। अब पता नहीं कैसे कंफ्यूज हो जाएंगे। अब कुछ ऐसे दिया होगा ना, X is wife of Y, वाह भाई, हर व्यक्ति अपने आप का वाइफ है। <laughs> अच्छा, एक्स वाई का वाइफ तो वाई एक्स का वाइफ है, ये हो सकता है। लड़कियां लड़कियां नहीं शादी कर लेती हैं आजकल, आदमी आदमी शादी कर लेते हैं। तो ऐसे केस में दोनों दोनों की वाइफ हो गई। नहीं, ऐसा नहीं लिखेंगे आप, लेकिन फिलहाल अगर अगर लॉजिकली मैथमेटिक्स लगाई जाए तो समझ में आ, हो नहीं सकता है। खैर फिलहाल नहीं हो सकता। एक्स वाई की वाइफ, वाई जेड की वाइफ, तो एक्स भी जेड की वाइफ, कोई वहाँ वेस्टर्न कंट्री समझ लिया है क्या?
ये इंडिया में क्वेश्चन है भाई, ट्रांजिटिव भी नहीं है। एक्स एक्स कामा वाई, यानी X is wife of Y, Y comma Z, Y is wife of Z, तो X is also wife of Z.
तो भाई तो हस्बैंड होगा ना, लड़का ही ना।
हैं?
सर पॉलीगैमी भी तो हो सकता है।
हैं?
पॉलीगैमी।
अब वो फिलहाल आप नेचुरल में आइए, नेचुरली ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब क्वेश्चन बनाने वाले को X is father of Y अगला पार्ट है, एवरी पर्सन, क्यों?
ट्रांजिटिव तो होगा।
नहीं नहीं नहीं, हम, हम समझ रहे थे, हम समझ रहे थे कि आप इसको बताओगे। ये कह रहे हैं अगर एक्स वाई की वाइफ है और वाई किसी की वाइफ है ऐसा नहीं दिया गया है तो भैया वो
लड़का होगा ना तो वो किसी की वाइफ नहीं होगा तो
तो चेक ही नहीं करेंगे।
ये नहीं करेगा।
<laughs> फिलहाल यहाँ चेक कर लो भाई, यहाँ चूंकि हम नंबर सिस्टम के साथ साथ थोड़ा सा सामाजिक ताने बाने को भी देखेंगे, इसलिए आप नहीं लिखेंगे, ठीक है।
इसमें ट्रांजिटिव किया।
दिया होगा ना, दिया होगा, क्योंकि वो, वो उन्होंने मैथमेटिक्स लगाई ना। मैथमेटिक्स क्या, क्या कहती है, अगर एक्स का वाई से रिश्ता है, देखो ये चेक करने वाली बात है, ये, ये आपका गलत ट्रांजिटिव दिया हुआ है, ये आपका किस फॉर्म में दिया है, रोस्टर फॉर्म में दिया है कि सेट बिल्डर फॉर्म में दिया है? ये सेट बिल्डर फॉर्म में दिया है। रोस्टर फॉर्म में सब एलिमेंट दिए होते हैं, यहाँ तो बनाने पड़ते हैं ना। समझ में आई बात नहीं आई?
नहीं तो ट्रांजिटिव तो होगा अगर एक्स वाई है तो वाई तो मतलब लड़का होगा ना, तो वो किसी की वाइफ तो है ही नहीं, सब यूनिक होंगे सारे ऑर्डर्ड पेयर, सारे ऑर्डर्ड पेयर यूनिक होंगे तो फिर
नहीं नहीं नहीं, ऐसा होगा
हाँ, अगर आप
ट्रांजिटिव का तरीका नहीं। ये, ये आपको बना, एक्स वाई दिया तो वाई जेड बना, बनाना पड़ेगा ना आपको। ये रोज ये सेट बिल्डर फॉर्म दिया हुआ है, तो यहाँ तो सेट बनाने पड़ते हैं ना, हैं,
वाई जेड एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, वाई जेड एग्जिस्ट ही नहीं करेगा।
तो काम ही खत्म हो गया, तो एक्स जेड एग्जिस्ट करेगा
एक्स जेड तो एग्जिस्ट भी नहीं करेंगे, खाली एक्स वाई है मतलब ट्रांजिटिव है।
नहीं। ये एक मिनट, ये कह रहे हैं कि अगर एक्स वाई है, मतलब X is wife of Y है, सुनिए ध्यान से, और वाई जेड एग्जिस्ट ही नहीं करेगा तो एक्स जेड हो सकता है, यानी एक्स जेड की वाई भी हो सकता है। अभी हाँ ये तो हो सकता है यार, दो शादी करनी हो तो।
अभी कह रहे पॉलीगैमी वही।
नहीं सर, ये वो बोल रहे हैं एक्स वाई एक्स वाई
ये कह रहे हैं कि वाई जेड एग्जिस्ट नहीं करेगा तो ये चेक ही नहीं करेंगे, डायरेक्ट एक्स जेड चेक कर लेंगे।
वाई तो वैसे भी लड़का ही होगा अगर हस्बैंड है तो किसी वाइफ कैसे हो।
हाँ, लेकिन एक्स तो जेड से भी शादी कर सकती है ना, ठीक है भाई। एक तो पढ़ाता रहता है, पैसा कमाएगा, मार्केटिंग कौन कराएगा? <laughs> मार्केटिंग के लिए जेड हो गया जाकर के। <laughs> नोट करिए, ये कह रहा है कि एक रिलेशन है A B A is less or equal to B square where A B belongs to R. इसको चेक करना है कि ये neither reflexive not symmetric not transitive है। उसके लिए देखिए होता क्या है, आपको रियल नंबर मानना पड़ेगा, ऐसा नंबर मानना पड़ेगा, मतलब ये हर जगह फॉलो करना चाहिए रूल, हर जगह फॉलो करना चाहिए। अगर मैं बात करूं किसकी बात करता हूँ? रिफ्लेक्सिव की बात करता हूँ। तो आप ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, इसके लिए आपको एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। कोई एग्जाम्पल समझ लीजिएगा, मतलब आपको रिफ्लेक्सिव क्या करना पड़ेगा, ए कामा ए चाहिए ना आपको, आपको ए कामा ए चाहिए ना, ए कामा ए आर को बिलोंग करता है नहीं करता ये बताना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इन्होंने कहा करता है ये, तो यानी कि अगर नहीं, दिमाग तो ये चल रहा है कि अगर मैं ए का स्क्वायर करता हूँ और यहाँ ए है तो ये स्क्वायर का टर्म हमेशा बड़ा होगा, बड़ा होगा ना, और या इस अगर वन करता हूँ तो ये छोटा भी हो सकता है, लेकिन अगर मैं, अगर नहीं, जीरो तो एक अलग केस हुआ जा करके, ठीक है। अगर नहीं ऐसा लिखा क्या जीरो से वन के बीच में लीजिए, अगर मैं, अगर मैं फ्रैक्शन ले रहा हूँ तो, तो फॉलो नहीं करेगा ना। फॉलो का मतलब ये ऑलवेज फॉलो होना चाहिए ना। अगर मैं कोई फ्रैक्शनल नंबर ले रहा हूँ तो यहाँ फॉलो करेगा नहीं करेगा ना। तो आप लिखेंगे अगर हम यहाँ पर ए को कोई फ्रैक्शन ले लेते हैं, क्योंकि जब फ्रैक्शन का स्क्वायर करते हैं तो क्या होता था, तो अगर मैं उसका स्क्वायर कर देता हूँ तो यहाँ आएगा वन बाई टू और ये आएगा वन बाई फोर, और ये लेस आर इक्वल टू नहीं होगा, तो ये इसको फॉलो नहीं कर रहा है। So R is not reflexive. अब आप कहेंगे भाई टू ले लें, तो देखिए ये जो रूल है ना ये फॉर ऑल की बात हो रही है, जितने भी रियल नंबर सबके लिए लागू होना चाहिए, बंद कर दो, जितने भी रियल नंबर हैं सबके लिए लागू होना चाहिए, तो it is not reflexive. Note करिए इसको। देखिए ये तो आपने <clears throat> देख लिया भाई रिफ्लेक्सिव या नहीं है, है? स्वतुल्य जिसको हिंदी में कहते हैं, स्वतुल्य तो नहीं है। तो अब आपको देखना है कि ये सिमेट्रिक है कि नहीं है। देखिए चूंकि ए बी रियल नंबर को बिलोंग करता है तो इसका मतलब ये है कि ये सभी वैल्यूज के लिए सेटिस्फाई होना चाहिए। जैसे सिमेट्रिक है कि नहीं है, अब सिमेट्रिक हम इसको दिखाते हैं सिमेट्रिक, तो सिमेट्रिक में कोई भी एग्जाम्पल आप ले लीजिए। जैसे हमने कहा कि मान लीजिए वन कामा फोर are को बिलोंग करता है, क्यों? क्योंकि अगर मैं वन इधर लिख दूं और फोर का स्क्वायर इधर लिख दूं तो ये लेस देन होता है। लेस आर इक्वल टू लिखा, लेकिन आप लेस देन लिखिए ना, जो होता है वो लेस हो या इक्वल टू, दोनों कंडीशंस को फॉलो होना चाहिए ना। लेकिन अगर हम यहां पर कहें क्या फोर कामा वन भी आर को बिलोंग करेगा? करेगा नहीं करेगा बताएं? नहीं करेगा ना। क्यों नहीं करेगा? नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? अगर मैं इधर वन स्क्वायर लिख दूं, इधर फोर लिख दूं, तो क्या लेस हो जाएगा? मतलब ये कि इसका स्क्वायर इससे लेस होना चाहिए, सॉरी ग्रेटर होना चाहिए, तो ये ग्रेटर नहीं होगा ना, ये तो उल्टा हो जाएगा, इज नॉट ग्रेटर. सो ये आर को बिलोंग नहीं करता है, है ना। इसका मतलब R is not symmetric, R symmetric नहीं है।
एग्जाम्पल लेके आप बता सकते हैं, यहाँ पर एग्जाम्पल लेना ही पड़ेगा ना, क्योंकि कुछ वैल्यूज तो सेटिस्फाई करेंगी, लेकिन एक ऐसी वैल्यू आपको सर्च करके लानी पड़ेगी जो सेटिस्फाई ना करे। अब ट्रांजिटिव के बारे में बात करते हैं कि भाई ये ट्रांजिटिव है कि नहीं है, ट्रांजिटिव है कि नहीं है, ट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव के लिए कोई भी दो एग्जाम्पल ले लो। पहले तो हमने कहा भाई देखिए टू कॉमा कोई भी एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, एक ऐसा रियल नंबर ले सकते हैं। इसके बाद ऐसा करते हैं, इधर बड़ा नंबर लो, उधर बाद में छोटा लो, जैसे थ्री कॉमा टू ले लो कि आर को बिलोंग करता है। क्यों? क्योंकि अगर मैं टू का क्यूब कर दूं, इधर थ्री कर दूं, तो देखो ये three less than two cube है कि नहीं है, यानी कि ये सेटिस्फाई हो रहा है, ये रिलेशन, ये रिलेशन सेटिस्फाई हो रहा है, मैं ट्रांजिटिव की बात नहीं कर रहा हूँ। अच्छा, इसके बाद टू का रिलेशन किसी से होना चाहिए। अब टू का रिलेशन ऐसे नंबर से लो, मैंने हमने थ्री बाई टू ले लिया, थ्री बाई टू बोले तो वन पॉइंट फाइव ले लिया, ठीक है, और ये भी आर को बिलोंग करेगा। मतलब आपको सर्च करके नंबर लाने पड़ेंगे, आप कोई नंबर सोच सकते हो लेकिन वो जो कंडीशन को फॉलो करे, है ना। तो यानी इधर तो टू लिखेंगे, इधर थ्री बाई टू का स्क्वायर लिखेंगे, और थ्री बाई टू बोले तो वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट का स्क्वायर क्या होता है टू पॉइंट टू फाइव, तो इससे ग्रेटर है कि नहीं है, है। लेकिन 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 अगर मैं three comma three by two लिखता हूं, अब ये आर को बिलोंग कर रहा है नहीं कर रहा है, ये आर को बिलोंग नहीं कर रहा है। क्यों नहीं बिलोंग कर रहा है जरा समझिएगा। अगर मैं थ्री बाई टू का स्क्वायर करता हूं तो ये तो आपका टू पॉइंट टू फाइव आएगा, कितना आएगा टू पॉइंट टू फाइव आएगा, लेकिन इधर तो थ्री लिखा हुआ है, तो ये तो उल्टा हो गया ना, ये लेस देन, ये थ्री लेस देन नहीं है, थ्री ग्रेटर हो गया ना, यानी ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो आर ट्रांजिटिव नहीं है, यानी आर ना तो रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक है, ना तो ट्रांजिटिव है। समझ में आई बात? ये एक सेट है one two three four five six से, और एक रिलेशन है दो एलिमेंट में ए कामा बी, एलिमेंट इसी के बिलोंग करते हैं, मतलब जो ए बी है ना, for all A B belongs to A, ये सभी ए के एलिमेंट हैं, है ना। तो ये कह रहे हैं कि ए बराबर बी प्लस वन ऐसा एक रिलेशन है, तो बताइए, सॉरी बी बराबर ए प्लस वन ऐसा एक रिलेशन है, तो बताइए सिमेट्रिक है नहीं है, रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है, तो प्रूफ करना है। तो सबसे पहला तो ये है भाई आप ए क्रॉस ए निकालिए, तो कितने एलिमेंट होंगे, छत्तीस एलिमेंट होंगे। काहे के सब निकालें, थोड़ा दिमाग लगाते हैं। मतलब ए को जितना लिखेंगे बी उससे एक ज़्यादा लिख लो, ए को पहले वन लिख लो, वन लिख लिया तो बी उससे एक ज़्यादा है ना, तो बी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक, और तो होगा नहीं, टू लिख लो ए को, तो बी क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, थ्री लिख दो ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, फोर लिख दो ये क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव लिख दो ये क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, सिक्स लिख दो ये क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, है नहीं, तो यानी इतना ही तो रिलेशन आएगा ना। अब हम चेक करते हैं पहली चीज, क्या ये रिफ्लेक्सिव है? रिफ्लेक्सिव तो रिफ्लेक्सिव के लिए क्या होता था, वन का वन से रिलेशन होना चाहिए। तो कोई भी एक देखो रिफ्लेक्सिव एक कंडीशन है कि ये सभी one one two two three three four four five five six six सभी होने चाहिए ही। तो आप एक कोई अगर नहीं है तो रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। One one does not belongs to R, R को बिलोंग नहीं करता है, so R is not reflexive, काम खत्म, रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। मतलब देखिए सिमेट्रिक ट्रांजिटिव के लिए कहा गया था कि जो इसमें हो वही चेक करिए आप, लेकिन सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव के लिए जरूरी है कि सभी एलिमेंट के one one two two three three इसमें होने चाहिए, ठीक है। अब सिमेट्रिक की बात करते हैं, सिमेट्रिक इसी में चेक करते हैं, सिमेट्रिक की बात करते हैं, सममित कहते हैं। सिमेट्रिक में अगर वन टू है तो टू वन होना चाहिए, तो नहीं है यहाँ पर। तो आप लिखेंगे, कोई भी एक एग्जाम्पल ले लो, एग्जाम्पल बोले तो जो इसमें हो उसी को कोई कर दो कि इसको फॉलो नहीं कर रहा है। One two belongs to R implies two one does not belongs to R, so R is not symmetric, R is not symmetric, ये सिमेट्रिक नहीं है, काम खत्म। अब आते हैं तीसरी बात, ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव में क्या होता है, देखिए वन टू बिलोंग कर रहा है, चलिए ठीक ले लीजिएगा, one two belongs to R, ठीक, ये टू से खत्म है, टू से कोई शुरू है, ये टू से शुरू है, two three belongs to R. तो अगर वन टू बिलोंग्स टू are है और two three belongs to R है तो वन थ्री भी तो आर को बिलोंग करना चाहिए ना, लेकिन वन थ्री क्या आर को बिलोंग कर रहा है, one three does not belongs to R, so R is not transitive, R transitive नहीं है। तो ना तो ये ट्रांजिटिव है, ना तो ये रिफ्लेक्सिव है, ना तो यह सिमेट्रिक है। बोले आप तो उल्टा बोल रहे हैं, अरे सीधा बोल दीजिए, कोई बात नहीं, रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है। क्वेश्चन कह रहा है कि A is less or equal to B where A B belongs to real number, A B real number को बिलोंग करता है, तो बताइए ये जो है क्या क्या है, उसे लिखा है बुक में क्या क्या है, लेकिन हम नहीं बता रहे हैं क्या क्या है कि नहीं है। Less or equal to B है, ध्यान रखिएगा। सबसे पहला तो हमको प्राप्त करना, लिखना पड़ेगा रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है, रिफ्लेक्सिव स्वतुल्य। देखो ए कॉमा ए आर को बिलोंग करेगा, क्योंकि यहाँ इक्वल की बात भी करें ना कि नंबर इक्वल भी होना चाहिए, तो चूंकि ए ए के इक्वल होता है इसलिए रिफ्लेक्सिव तो है, हर नंबर अपने आप के इक्वल होगा, है ना। दूसरी बात सिमेट्रिक की बात करते हैं, इसमें एग्जाम्पल देने की जरूरत ही नहीं है ना, स्क्वायर तो कहीं है नहीं कि वन बाई टू का स्क्वायर करोगे तो वन बाई टू से छोटा हो जाएगा, ऐसा कुछ है नहीं यहाँ पर। देखिए अगर मैं कहूँ कि A B belongs to R मान लेते हैं, और ये मान लिया जाए कि A is less than B है, तो क्या B भी लेस देन A होगा? नहीं, B will, B will be greater than A होगा यहाँ पर, यानी कि B comma A belong नहीं करेगा ना। B comma A, क्या लिख रहा हूँ भाई, B comma A R को बिलोंग नहीं करेगा। आप चाहे या लिख दें ग्रेटर देन A, या आप लिख दें B is not less than A। अगर A less than B है तो B A से लेस नहीं होगा, not less than लिख सकते हैं। ये ना कहना for all the values of आप लिख रहे थे, अब पलटा दिया आपने ऐसे, वो not less than ए लिखा जा रहा है, ठीक है। यानी it is not symmetric, not symmetric, not symmetric, ये सिमेट्रिक नहीं है। हाँ ये रिफ्लेक्सिव है, it is reflexive. तीसरी बात, इसके पहले क्वेश्चन में दिक्कत थी, वहां स्क्वायर लगा हुआ था ना, तो स्क्वायर के केस में क्या होता है, अगर वन बाई टू भी ले लेते हो तो हर नंबर अपने आप के स्क्वायर करने से लेस हो जाता था, इक्वल नहीं होता था ना, इसलिए वहां ऐसा नहीं था। देखिए इसके बाद क्या कह रहा है कि ये ट्रांजिटिव है कि नहीं है। ट्रांजिटिव, अब चूंकि हम इक्वल की बात नहीं करेंगे ना, इक्वल की बात तो केवल रिफ्लेक्सिव के केस में हम कर रहे थे, अब तो लेस की बात करेंगे। देखिए अगर मैं कहूं कि A comma B belongs to R है और A is less than B है, ये पहली बात मैं कह रहा हूं। और मैं आपसे कहूं कि B comma C भी आर को बिलोंग करता है और B is less than C है। जरा इन दोनों इक्वेशंस को देखो, by equation 1 and 2, A B से छोटा है, बड़ा कौन है B, और B C से छोटा है, बड़ा कौन है ए सी, यानी ए से बड़ा बी और बी से बड़ा सी, तो ए से बड़ा सी होगा नहीं होगा, यानी कि हम इसको ए लेस देन सी लिख सकते हैं ना। इसका मतलब ए का भी सी से उसी टाइप का रिलेशन है कि नहीं है, है। So R is transitive, so R is transitive. R कैसा रिलेशन होगा, ट्रांजिटिव रिलेशन होगा, ठीक है। तो this is question number 4। अब देखिए गड़बड़ हो गया, बी क्यूब आ गया। क्यूब में दिक्कत होती, दो सेम नंबर अगर हम लेते हैं, देखिए जैसे मान लिया हम रिफ्लेक्सिव की बात कर रहे हैं, पहला हम रिफ्लेक्सिव चेक कर रहे हैं, रिफ्लेक्सिव स्वतुल्य कहते हैं इसको। क्या होता है <clears throat> देखिए इसमें अब आप कहेंगे भाई कोई दो, दो नंबर ले लें, टू टू ले लें मान लिया, तो 2 का क्यूब करेंगे तो 8 आएगा और 2 से बड़ा होगा, चलिए ठीक है। लेकिन बात रियल नंबर की कर रहे हैं ना, तो रियल नंबर में तो फ्रैक्शन भी होते हैं ना। तो अगर आप भाई ये जो नियम दिया गया है, दिस नियम should be true for all the real number, सभी के लिए रूल होना चाहिए ना। अगर मैं आपसे कह दूं one by two comma one, कोई फ्रैक्शन ले लेता हूं, है ना, तो ये भैया आर को बिलोंग नहीं कर रहा है, इस कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं, तो यहां ये ए है और ये बी का, ये बी है और बी का क्यूब करते हो तो ये इससे लेस देन होगा, इक्वल टू नहीं होगा, इक्वल होना चाहिए ना, इक्वल टू का भाई अपने आप से रिलेशन होना चाहिए, एक दूसरे, एक दूसरे इसके इक्वल होना चाहिए, ये इसके इक्वल नहीं है, ये वन बाई एट आ रहा है भाई, यहाँ पर इक्वल टू का साइन होना चाहिए ना, ये इक्वल नहीं है, ये इक्वल नहीं आएगा। So R is not reflexive, क्योंकि आप जानते हैं खुद से खुद का रिलेशन ये इक्वल होना चाहिए। खुद से खुद कैसे छोटे होंगे हम, हम खुद तो खुद के क्यूब से छोटे हो गए, ठीक है, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। अच्छा, सिमेट्री की बात कर ले, सिमेट्री की बात कर ले, ये बड़ा कंफ्यूजन का लग रहा होगा कि भाई लेस देन तो आ रहा ही है, नहीं भाई साहब, इक्वल टू आना चाहिए। रिफ्लेक्सिव खुद से खुद का रिलेशन होता है, ठीक है, हम खुद के क्यूब के बराबर नहीं हो सकते, ठीक है। देखिए सिमेट्री की बात कर लें, सिमेट्रिक में कोई भी दो एग्जाम्पल हम अपने आप ले लेते हैं, कोई भी दो नंबर ले लीजिएगा, ऐसा नंबर लीजिएगा पहले केस में कि पहले ये सेटिस्फाई हो जाए, पहले ऐसा नंबर लीजिएगा, फ्रैक्शन मत ले लेना, ठीक है। मैंने कहा कि वन कॉमा और अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, चलिए अगर रिफ्लेक्सिव में कंफ्यूजन आपको हो रहा है तो फिर समझ लीजिएगा, चलिए समझ लेते हैं। अब आपको लग रहा है ये भाई लेस देन की कंडीशन तो आ रही है, लेकिन भैया जब मैं इसको लेस करूंगा ना तो ये वन बाई एट हो जाएगा, नियमता ये नंबर बड़ा होना चाहिए। आपको कंफ्यूजन आ रहा होगा इक्वल टू कर रहे हैं हर नंबर, उस नंबर का क्यूब करना है, चलिए कर देते हैं। तो नंबर का क्यूब करने से ये साइन होना चाहिए ना, मान लेते हैं। अब आप कंफ्यूज यहाँ पे ये हो रहे हैं कि भाई यहाँ लेस देन की बात कर रहे हैं ना, कोई भी नंबर आपने क्यूब किया तो क्यूब में वन बाई एट है तो नियमता ये बड़ा हो जाना चाहिए ना, तो ये बड़ा तो नहीं हो रहा ना, यहाँ तो उल्टा साइन लग रहा है, ग्रेटर देन साइन आ गया, इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं है। अगर कंफ्यूजन हो रहा हो यहाँ पर कि इक्वल टू आप क्यों लगा रहे हैं, लेस का भी तो साइन है वहाँ पर है, तो हर नंबर अपने क्यूब से लेस होता है, ठीक है, तो ठीक है, हर नंबर अपने क्यूब से लेस होता है, टू जो है टू के क्यूब से लेस होता है, लेकिन भैया वन बाई टू जो है वो वन बाई टू के क्यूब से लेस नहीं होगा, ग्रेटर हो गया, इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। समझ आ गया आप? अगर उसमें इक्वल टू वाले में कंफ्यूजन हो रहा होगा तो ये एग्जाम्पल समझ लीजिएगा। अच्छा, अब मैं सिमेट्री की बात हो गई, सिमेट्री की बात कर रहा हूँ, अभी नहीं हुई है, सिमेट्री की बात कर रहा हूँ। हमने कहा सिमेट्री के लिए आप कोई भी दो एग्जाम्पल ले लीजिए। एग्जाम्पल ऐसा लीजिएगा कि ये जो बाद वाला नंबर हो उसका क्यूब करें तो ये नंबर बढ़ाना चाहिए, ऐसा एग्जाम्पल लीजिए। मैंने वन कामा टू ले लिया कि भाई वन कामा टू are को बिलोंग करता है, क्यों? क्योंकि बाद वाले नंबर का क्यूब करेंगे तो पहले वाले नंबर से ग्रेटर होगा। चलिए एक साइड से हमने ले लिया। अच्छा, अगर मैं उल्टा कर दूं, इंप्लाइज टू कामा वन कर दूं, तो क्या बाद वाले नंबर का क्यूब करने पर वो पहले वाले नंबर से बड़ा आ रहा है? नहीं आ रहा है, ये साइन उल्टा हो गया है, इसलिए ये आर को बिलोंग नहीं करेगा। So R is not symmetric.
R is not symmetric, ये सिमेट्रिक नहीं होगा। समझ में बात आई? आई गई होगी। तीसरी बात ट्रांजिटिव, जरा राइटिंग गंदी है उसको समझ लीजिएगा, इसलिए हम बोलते भी जा रहे हैं और बोलते सभी लोग हैं, वैसे हम भी बोल रहे हैं। अब ट्रांजिटिव में भी क्या होता है कि अगर आप 1 2 3 4 5 ले लेते हो तब तो सेटिस्फाई हो जाता है, लेकिन फ्रैक्शन में दिक्कत होती है। तो हमको ऐसे नंबर सर्च करके लाने पड़ेंगे जो इसको, तो पहले हम क्या करेंगे, दो ऐसे नंबर लेंगे कि जो इसको सेटिस्फाई कर रहा हो, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो जैसे हमने यहाँ पर नंबर लिया three comma three by two ले लिया, three comma three by two ले लिया, और हमने कहा ये आर को बिलोंग करता है। करता है इसलिए कि अगर बाद वाले नंबर का क्यूब करें, थ्री बाई टू का क्यूब करें, थ्री बाई टू बोले तो वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फाइव का क्यूब करें तो ये नंबर जो होगा वो थ्री से ग्रेटर आएगा। One point five into one point five into one point five करके देख लीजिएगा, ये ग्रेटर आएगा। तो यानी ये तो सेटिस्फाई हो गया, ठीक है। अच्छा, दूसरा और एग्जाम्पल लिया थ्री बाई टू यानी वन पॉइंट फाइव और यहाँ पर वन पॉइंट थोड़ा छोटा ले लो, इससे वन पॉइंट टू ले लेते हैं, इससे इसको छोटा लिया, इससे एक और नंबर छोटा लेते हैं, आ, उसको फाइव बाई सिक्स ले लें, नहीं सिक्स बाई फाइव ले लें, वन पॉइंट टू चाहिए ना, सिक्स बाई फाइव ले लें। और ये आर को बिलोंग कर रहा नहीं कर रहा, ये भी कर रहा। क्यों? जब आप सिक्स बाई फाइव का क्यूब करेंगे, सिक्स बाई फाइव बोले तो वन पॉइंट टू, और वन पॉइंट टू का क्यूब हमने करके देखा है तो वन पॉइंट सेवन टू एट आ रहा है। वन पॉइंट टू का क्यूब करके देखा है तो वन पॉइंट सेवन टू एट आता है। तो ये आपका, और three point three by two क्या होता है, वन पॉइंट फाइव आता है, तो यानी ये थ्री बाई टू से बड़ा नंबर आता है, यानी ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो क्या इसका इससे रिलेशन होगा, चेक कर लेते हैं। देखिए क्या थ्री का रिलेशन, मतलब थ्री से छोटा three by two, three by two छोटा सिक्स बाई फाइव, क्या थ्री से सिक्स बाई फाइव का रिलेशन बन रहा है, ये बिलोंग कर रहा है नहीं कर रहा है, पता नहीं कर रहा नहीं कर रहा। अगर मैं सिक्स अपान फाइव का क्यूब करता हूं तो वैल्यू आती वन पॉइंट सेवन टू एट है ना, और ये तो थ्री है, तो ये तो नहीं बन रहा भाई, उल्टा बन रहा है, इसलिए आर को बिलोंग नहीं करेगा, ठीक है। So R is not transitive, R is not transitive. अब आप कहेंगे ये हम कैसे करेंगे, ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। क्यूब और स्क्वायर के केस में लफड़ा होता है, क्योंकि वो आपसे अगर नेचुरल नंबर की बात कर देते तो शायद चल जाता, बात इन रियल नंबर की कर रहे हैं ना, उसमें फ्रैक्शन भी होता है तो वहां पर ये नहीं चलता है। तो this is question number five. देखिए एक सेट है वन टू थ्री, उसमें से एक रिलेशन ये दिया हुआ है और बुक में तो दिया हुआ है कि ये कौन सा रिलेशन है कौन सा नहीं है, सिद्ध करो, हम नहीं देंगे। हमने कहा चेक करो। पहला मैं रिफ्लेक्सिव चेक करता हूँ, रिफ्लेक्सिव के लिए क्या होना चाहिए? वन वन होना चाहिए, टू टू होना चाहिए, थ्री थ्री होना चाहिए। तो आप लिख दो कि वन वन इसमें नहीं है भैया, कोई एक चेक कर दो, नहीं है। So R is not reflexive, R is not reflexive. Question में दिया हुआ है कि it is neither reflexive nor transitive but it is symmetric. हम नहीं पढ़ रहे हैं, हम तो बता दिया हमने <laughs> फिलहाल मान लेते हैं हमने नहीं बताया, आ, आपने नहीं सुना, कुछ नहीं सुना। दूसरा है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक तो दिख रहा है क्योंकि हमने कहा था सिमेट्रिक चेक करने के लिए केवल जो आपके रिलेशन के एलिमेंट्स होते ना उन्हीं से चेक करना पड़ता है। आपको दिख रहा है कि वन टू बिलोंग्स टू आर है, तो टू वन भी आर को बिलोंग कर रहा है, two one also belongs to R, so R is symmetric, R is symmetric. Symmetric तो दिख गया आपको, वेरी गुड, अच्छी बात है, दिख गया। तीसरा ट्रांजिटिव। अब ट्रांजिटिव देखिए क्या होता है, ये रिलेशन टू से खत्म हुआ, ठीक है, यानी one two belongs to R है, ठीक, और ये रिलेशन टू से शुरू हुआ, यानी टू वन भी बिलोंग टू आर है। तो हमने क्या बताया था कि अगर ऐसा है तो ये भी तो आर को बिलोंग करना चाहिए, लेकिन इंप्लाइज वन वन आर को बिलोंग नहीं कर रहा है, so R is not transitive, R transitive नहीं है, ठीक है। राइटिंग थोड़ा गंदी है, देख लीजिएगा, देख क्या लीजिएगा, जैसी है वैसी है। तो this is question number six. Question कह रहा है कि एक लाइब्रेरी है, वहाँ बहुत सारी बुक्स रखी हुई हैं, उनमें से बुक्स का एक हमने सेट बनाया, रिलेशन बनाया, ऐसी बुक्स का रिलेशन बनाया जिसमें सेम नंबर ऑफ पेजेस थे, सेम नंबर ऑफ पेजेस थे। कंटेंट अलग अलग हो सकता है, किसी में पढ़ाई के बारे में दिया होगा, किसी में लिखाई के बारे में दिया होगा, किसी में इंग्लिश होगी, किसी में मैथ होगा, वो अलग की बात है। तो कह रहे हैं बताओ ये रिलेशन कैसा है। पहली बात तो बात करते हैं रिफ्लेक्सिव की। तो क्या बताइए, एक्स कामा एक्स आर को बिलोंग करेगा? करेगा। क्यों बिलोंग करेगा भाई? कोई भी बुक में उतने ही पेज होंगे ना जितने उसमें पेज होंगे, खुद के पेज होंगे, यानी number of pages in X, number of pages in X is equal to number of pages in X. अरे वाह, क्या अंग्रेजी है, पेजेस इन एक्स, क्योंकि उसमें तो वही उतने ही पेज होंगे जितने उसमें होंगे, खुद का खुद से रिलेशन उसका हो रहा है। दूसरी बात, मैं सिमेट्रिक की बात कर लेता हूं, तो सिमेट्रिक भी है ये, क्यों? अगर एक्स कामा वाई आर को बिलोंग करता है, मतलब नंबर ऑफ पेजेस, ऐसे कर देना, थोड़ा सा मैथमेटिक्स लिख देते हैं, कहाँ चला गया इसका, इसका इरेजर कहाँ चला गया, ओ सॉरी, हम थोड़ा मैथमेटिक्स में लिख देते हैं, चलेगा। Number of pages in X, मैंने यहाँ पर number of pages in X and number of pages in Y, चलेगा, मैथमेटिकली लिख दिया। Number of pages in X is equal to number of pages in Y, तो उल्टा भी लिख सकते हो ना, number of pages in Y is number of pages in X, तो इसको Y comma X belongs to R भी लिख सकते हो। So R is symmetric, so R is symmetric भी होगा। बोले वाह। देखिए अब आप कहेंगे ऐसे क्वेश्चन रिलेशन में होते हैं, बात यहाँ पर रिलेशन के क्वेश्चन की नहीं है, बात यहाँ लिखने के तरीके की है, how you are writing it, उसको समझते कैसे आप, लॉजिक है यहाँ पर। तीसरी बात ट्रांजिटिव के बारे में बात करते हैं। ट्रांजिटिव तो यहाँ के लिए तीन बुक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर मैं कहूँ X Y belongs to R है, यानी कि number of pages in X is equal to number of pages in Y, पहली बात। और एक बुक वाई जेड के साथ भी रिलेशन रखती है, क्यों? क्योंकि number of pages in Y is equal to number of pages in Z भी है। तो अगर इन दोनों इक्वेशंस को आप देखें ध्यान से, बाई इक्वेशन वन एंड टू यहाँ लिख देते हैं, by equation one and two, तो आप क्या कह सकते हैं कि number of pages in X is equal to number of pages in Z, इसका मतलब एक्स जेड के साथ भी वैसा ही रिलेशन होगा। So R is transitive also. और कोई रिलेशन अगर सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, तो वो इक्विवेलेंस रिलेशन होगा। तो अगर हमसे इक्विवेलेंस की बात करें तो इक्विवेलेंस भी इसमें प्रूफ कर सकते हैं। ठीक, ओके। <clears throat> देखिए एट्थ क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है। पहला पार्ट इसका ये कह रहा है कि कोई सेट है वन टू थ्री फोर फाइव, तो प्रूफ ये करना है कि R is equal to mod A minus B is an even number, तो ये सही है, एक इक्विवेलेंस रिलेशन है। देखिए आप चाहो तो आर की वैल्यू निकाल लो, ठीक है, आर की वैल्यू निकाल लेते हैं, क्योंकि आप देखिए वैसे तो कोई भी नंबर आप लेकर के प्रूफ कर सकते हो, लेकिन आपको रिलेशन बनाना पड़ेगा पहले ना। रिलेशन बनाने जा रहे हैं हम। देखिए रिलेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले तो ए क्रॉस ए निकालना पड़ेगा, तो पच्चीस आएंगे, ठीक है। तो आप वन का रिलेशन उनसे लो जिनका माइनस करने पर वो इवन नंबर आ जाए, इवन नंबर आ जाए। एक तो वन वन होगा, देखिए हमेशा ध्यान रखिए दो नंबर का मॉड की बात कर रहे हैं, बड़ा हो चाहे छोटा कोई दिक्कत नहीं, माइनस करने पर निगेटिव आ जाए कोई दिक्कत नहीं। दो इवन नंबर का माइनस भी इवन और दो ऑड नंबर का माइनस भी इवन, मतलब इवन इवन का ग्रुप बनेगा, ऑड ऑड का ग्रुप बनेगा, इवन ऑड का ग्रुप इसमें नहीं बनेगा, है ना। तो देखिए वन का वन से बनेगा, वन का टू से नहीं बनेगा, वन का थ्री से बनेगा, वन का फोर से बनेगा। इवन की बात कर रहे हैं ना। टू पे आइए, टू का टू से बनेगा, टू का फोर से बनेगा, थ्री का वन से बनेगा, थ्री का थ्री से बनेगा, थ्री का फाइव से बनेगा, फाइव का वन से रिलेशन होगा, फाइव का थ्री से होगा, फाइव का फाइव से होगा। तो आपको पहले ये बताना है, देखिए आप देख लीजिए यहाँ पर आप दोनों का डिफरेंस निकालोगे, जीरो चूंकि इवन नंबर माना जाता है तो जीरो दो से डिवाइड हो जाता है ना। अब आपको देखना पड़ेगा ये रिफ्लेक्सिव है कि नहीं है। तो सबसे पहले रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। Reflexive one one two two three three four four five five, one one है, टू टू है, थ्री थ्री है, आए फोर को गायब कर दिया क्या हमने? फोर का दिया नहीं, फोर का टू से भी होगा और फोर का फोर से भी होगा। तो आप लिखेंगे चूंकि one one two two three three four four five five ये सभी आर को बिलोंग करते हैं, ऐसा लिखो, ऐसा they belongs to R, so it is reflexive. क्यों? क्योंकि वन माइनस वन करोगे जीरो आएगा, टू माइनस टू करोगे जीरो आएगा, थ्री माइनस थ्री करोगे जीरो आएगा, four minus four, five minus five zero आएगा। तो ये अपने आप इवन नंबर हो गए और ये बिलोंग भी यहाँ कर रहे हैं। हमने कहा था कि भाई रिफ्लेक्सिव के लिए अगर सेट दिया हुआ है तो इसके सभी एलिमेंट का पेयर यहाँ होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात सिमेट्रिक की बात करते हैं। सिमेट्रिक में देखिए वन थ्री है तो थ्री वन भी है, ठीक है, वन फोर है तो फोर वन भी है। आई वन फोर कहाँ से आ गया? Sorry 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 sorry, one five आएगा। वन फाइव है तो फाइव वन भी होगा, टू फोर है तो फोर टू भी है, थ्री फाइव है तो फाइव थ्री भी है। तो आप लिखेंगे for all A B belongs to R implies B A also belongs to R, so R is symmetric. Symmetric तो है, समझ में आई बात, सिमेट्रिक हो गया। अब ट्रांजिटिव के बारे में बात कर लेते हैं। ट्रांजिटिव देखिए ये वन से खत्म, ये वन से शुरू, तो वन वन बिलोंग करता है, one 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 three करता है तो ये वन थ्री भी करेगा, कर रहा है, ठीक है। ये वन से खत्म, ये वन से शुरू, वन वन बिलोंग करेगा, वन फाइव करेगा तो वन फाइव करेगा, और कोई वन से शुरू हो रहा है नहीं, काम खत्म। यहाँ पे आ जाओ, ये थ्री से खत्म हुआ है और थ्री से शुरू कौन हुआ है? ये हुआ है, तो वन थ्री बिलोंग कर रहा है, थ्री वन करेगा तो वन वन भी करेगा, कर रहा है।
अच्छा, और थ्री से कोई शुरू हुआ है, ये आइए जरा, वन थ्री करेगा, थ्री थ्री करेगा तो वन थ्री भी करेगा, ठीक, वन थ्री करेगा, वन फाइव करेगा तो सॉरी थ्री फाइव करेगा तो वन फाइव भी करेगा। तो आप क्या करें कि अगर ए बी बिलोंग कर रहा है, बी सी कर रहा है तो ए सी भी कर रहा है ना यहाँ, तो आप लिखेंगे for all A B belongs to R and B C belongs to R, तो ए सी भी आर को बिलोंग यहाँ कर रहा है। चेक करेंगे लेकिन पूरा, हमने कहा था सिमेट्री के लिए जरूरी है कि सभी एलिमेंट के ऑर्डर पेयर होने चाहिए, लेकिन रिफ्लेक्सिव ट्रांजिटिव के लिए जो एलिमेंट वहां प्रेजेंट है उन्हीं का उसमें देखेंगे, ठीक है। So as R so it is transitive, as R is reflexive, क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव ट्रांजिटिव है, so R is equivalence relation, R is equivalence relation. Writing थोड़ा गंदी है, एडजस्ट कर लीजिएगा। आर एक इक्विवेलेंस रिलेशन होगा। ये इसका पहला पार्ट है, ठीक है। आगे भी पार्ट है। ये कह रहा है कि एक सेट वन थ्री फाइव है, लिखा हुआ है वन थ्री फाइव के सभी एलिमेंट एक दूसरे से रिलेशन में हैं, जैसा यहाँ दिया गया है। सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पर रिलेशन हम निकालेंगे तो रिलेशन क्या क्या निकलेगा, वन वन निकलेगा, वन थ्री निकलेगा, वन फाइव निकलेगा, थ्री वन निकलेगा, थ्री थ्री निकलेगा, थ्री फाइव निकलेगा, फाइव वन निकलेगा, फाइव थ्री निकलेगा, फाइव फाइव निकलेगा। अब बताओ यहां पर अगर ध्यान से देखें A comma B such that A minus B का मॉड करें तो कैसे नंबर आपको आ रहे हैं, देख लीजिए, आर इवन, आर नहीं are even, are even number. So ये ये आपका इक्विवेलेंस रिलेशन शो कर रहा है, यानी ये इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। यही शो करना था कि ये इस रिलेशन को इस प्रकार से जैसा रिलेशन दिया है वैसा वो फुलफिल कर रहा है, ठीक है। तो एक तो ये पार्ट दिया है, एक और पार्ट दिया है, एक पार्ट दिया है टू कामा फोर अगर दिया है कोई सेट तो उस सेट का नाम मैं ए टू मान लेता हूं। तीसरा पार्ट एक और दिया है कि एक सेट है मान लिया ए टू, ए टू मान लेता हूं, टू कामा फोर, ये भी रिलेशन ऐसे ही बना रहा है, लिखा ये कह रहे हैं कि टू कामा फोर भी है, सभी एलिमेंट एक दूसरे से रिलेशन में है, रिलेशन मतलब जैसा रिलेशन दे, दे, दे रहे हैं। तो इसमें अगर रिलेशन निकालें तो क्या निकलेगा, टू टू निकलेगा, टू फोर निकलेगा, फोर टू निकलेगा, फोर फोर निकलेगा। अब बताओ इनमें कोई भी दो नंबर का जो डिफरेंस है वो इवन नंबर है कि नहीं है? है। तो आप लिखेंगे यहां पर कैसा रिलेशन दिख रहा है, A comma B such that mod A minus B is even number बना रहा है। यही आपसे कह रहे हैं कि ये भी रिलेशन में है। रिलेशन में मतलब जैसा रिलेशन यहां दिया गया वैसा वो डिफाइन कर रहा है। एक और पार्ट इसमें दिया गया है, फोर्थ पार्ट भी दिया है, चार पार्ट में क्वेश्चन को डिसाइड डिवाइड किया इन्होंने। वो इसी के एलिमेंट निकाल दिए, वन थ्री फाइव अलग कर दिया, टू फोर अलग कर दिया। फोर्थ पार्ट कह रहा है कि अगर एक सेट वन थ्री फाइव ले लें और एक सेट टू फोर का ले लें, यानी वन थ्री फाइव का टू फोर से रिलेशन है कि नहीं है। तो पहले तो रिलेशन निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ए क्रॉस बी निकालना पड़ेगा। अगर मैं ए क्रॉस बी निकालता हूं तो वन टू आएगा, वन फोर आएगा, ये नहीं कहना कैसे आया है, थ्री टू आएगा, थ्री फोर आएगा, फाइव टू आएगा, फाइव फोर आएगा। यानी एक इवन नंबर है और एक ऑड नंबर है, और एक इवन एक ऑड का डिफरेंस इवन नहीं होता है। यानी आप यहाँ कहेंगे कि यहाँ पे A comma B such that mod A minus B is not even, यानी ये इसे रिलेशन में नहीं है इवन नंबर। ठीक है, तो ये आठ क्वेश्चन है। चूंकि अगर सभी क्वेश्चंस एक वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए आठ ही क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Next in the next video. Thank you.